हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं पूनम शर्मा आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम जो रीडिंग करेंगे गाइस, उसमें मैं आप दोनों की फीलिंग्स देखने वाली हूँ, ठीक है। आप दोनों की फीलिंग्स देखेंगे और फिर आपके पार्टनर का next action देखेंगे, ठीक है। इन दिनों आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या सोच रहे हो, ठीक है। आपका next action तो पता नहीं, लेकिन आप जानते हैं, ठीक है। लेकिन इनका next action मैं ज़रूर देखूँगी। सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, general reading है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। सब कुछ नहीं मिलेगा लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर होगा अगर आप इस रीडिंग पे ज़रूर आए, ठीक है। personal reading के लिए आपको स्क्रीन पे एक नंबर आ रहा होगा, उस पर मुझे मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है गाइज, ओके। मैसेज करने पे, व्हाट्सअप मैसेज करने पे सारी जानकारी मिलती है, ठीक है। अगर आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं इस रीडिंग को तो यस, आपको मैसेज करने पे ही personal reading के लिए जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो व्हाट्सअप मैसेज करेंगे, स्क्रीन पे नंबर आ रहा है उस पर मुझे, ठीक है। चलिए, आप मेरे फेसबुक को पूनम शर्मा के नाम से आप मिल जाऊंगी, तो उसको फॉलो कीजिएगा। Tarot expert triple six मेरे चैनल का नाम है। इंस्टाग्राम और आ, मेरे पेज पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। यूट्यूब चैनल पे है मेरा Tarot expert triple six के नाम से, वहाँ पे मुझे subscribe कर दीजिएगा, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज आज की रीडिंग। ओके, आप दोनों की फीलिंग्स देख रहे हैं। सबसे पहले करंट एनर्जीज देखेंगे आप दोनों की। करंट एनर्जी सबसे पहले जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनकी क्या है रिश्ते में करंट एनर्जी इन दिनों क्या है मेरे व्यूअर्स की। एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा। करंट एनर्जीज में बताइए क्या है मेरे व्यूअर्स की करंट एनर्जीज। ओके, यहाँ पे है door to personal healing and happiness, और यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन नंबर। ओके, और बॉटम वाला कार्ड बता देती हूँ, अप्रिशिएशन। ओके, थ्री कार्ड्स मैंने आपके लिए निकाले हैं, यानी कि मेरे व्यूअर्स के लिए। ओके, आपके पार्टनर की करंट एनर्जीज़ क्या हैं ये भी हम चेक कर लेते हैं। ऑल राइट, इनके पार्टनर की एनर्जीज़ बताइए क्या है करंट एनर्जीज़ व्यूअर्स के partner. Adjacent possibilities and second chakra archangel Ariel, और बॉटम वाला कार्ड हमारे पास door to spirit. Okay guys, hmm, थोड़े से कार्ड और लूँगी, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। ओके, करंट एनर्जीज बताइए रिश्ते को लेकर मेरे व्यूअर्स क्या सोच रहे हैं, इनके जो पार्टनर है उससे रिश्ते को लेकर मेरे व्यूअर्स की क्या थिंकिंग है। Okay, come to the edge, blessed and number twenty seven, exchanging gift. आपके पार्टनर के रिश्ते को लेकर क्या सोच है अभी, रिश्ते को लेकर क्या सोच रहे हैं। Okay, deep knowing, no place like home, bottom वाली energy, go the distance. Okay okay guys, तो देखिए क्या है यहाँ पे। <clears throat> टू कार्ड्स और निकालूँगी गाइस, थोड़ा सा वेट और। देखिए कुछ नंबर्स बोलूँगी जो आपकी एज हो सकती है, ठीक है। करंट एनर्जीज़ क्या हैं यूनिवर्स बताएं। मेरे व्यूअर्स क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर, उनके पार्टनर को लेकर। Death and one more, okay. Viewers के पार्टनर क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर, मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोच रहे हैं। Queen of cups, eight of wands और हाई प्रीस्टेस, ओके। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए क्या है, सबसे पहले सबसे पहले तो आपका एक सीक्रेट कनेक्शन मुझे लग रहा है बहुत से लोगों का, ठीक है। लेकिन जो भी है यहाँ पे एरीज स्कॉर्पियो कोई लग रहा है, ठीक है। एरीज लियो सजिटेरियस यानी कि फायर साइन मुझे बहुत स्ट्रांगली लग रहा है कोई, ठीक है। और टॉरस, विर्गो और यस एक्वेरियस है यहाँ पे, और कुछ कुछ के लिए लिब्रा साइन भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन साइन पे मत जाइएगा, general reading है। तो आपकी क्या एनर्जीज है, सबसे पहले मेरे व्यूअर्स की बात कर लेते हैं, ठीक है। कुछ नंबर बोलूँगी, number thirty four, twenty nine, fifteen, twenty two, forty, twenty seven, ठीक है, फोर्टी सेवन, ये नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। Twenty four, thirty six, thirty two, fifty, forty seven, ठीक है, ये नंबर जो है इम्पोर्टेंट है आपके लोगों के लिए। और नंबर फोर्टी थ्री भी, नंबर थर्टी सिक्स भी, ओके, <clears throat> ठीक है। ये नंबर बताएं जो आप लोगों की एज होंगी। तो यहाँ पे देखिए आपके नाम में, इनके नाम में ए आता होगा और एन आता होगा, बी आता होगा, एस आता होगा, आर आता होगा, ठीक है, और एल भी आता होगा कुछ कुछ लोगों के, ठीक है। और वाई, वाई से भी किसी का नाम शुरू होता है, ठीक है। तो ये मुझे अल्फ़ाबेट्स दिखे हैं। यहाँ पे देखिए क्या है आपकी एनर्जी। आपकी सबसे पहले मेरे जो व्यूअर्स देख रहे हैं उनकी एनर्जी ले लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे व्यूअर्स जो है कहीं ना कहीं एक पर्सनल लाइफ में एक, एक नई शुरुआत चाहते हैं, ठीक है। I don't know क्या चीज़ है, बट आपकी एनर्जी ऐसी लग रही है कि आप एक नया जीवन, नई शुरुआत करना चाहते हो, क्योंकि आपको एक साइकिल जो है ख़त्म हो चुका है। हो सकता है कुछ लोग सेकंड मैरिज की या कोई अफेयर की बात कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन सबके लिए डिफ़र करेगी चीज़ें, लेकिन जो जो पॉसिबिलिटीज़ दिख रही है मैं बताने जा रही हूँ, ठीक है। मेरे व्यूअर्स जो है इनके पास चॉइसेस हैं, एक पुराना साइकिल ख़त्म हो चुका है और आप एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हैं, ठीक है। और लगता है कि यहाँ पे बहुत से लोगों का जैसे दूर दूर रहते हो आप लोग, ठीक है, लेकिन ये दूरियाँ जो है कोई मायने नहीं रखती, आजकल बातचीत हो जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है एक पर्सनल लाइफ में एक नई शुरुआत करने के लिए आप लोग सोच रहे हो, आपके पास जो चॉइसेस हैं उनके बारे में भी आप सोच रहे हो, अपने ऑप्शंस को लेकर सोच रहे हो, लेकिन एक पुराना साइकिल ख़त्म करके आप एक नया साइकिल शुरू कर रहे हो, या फिर हो चुका है आपका एक पुराना साइकिल ख़त्म, ठीक है, इसलिए एक नई शुरुआत के लिए आप रेडी दिखाई दे रहे हो। मेरे व्यूअर्स की एनर्जी बता रही हूँ, ठीक है। और क्या सोच रहे हो आप इस रिश्ते के बारे में?
आपको रिस्की लगता है इस रिश्ते में जाने से, कहीं ना कहीं आपके कदम डगमगाते हैं, आगे बढ़ने से आप डरते हो, कुछ ना कुछ ऐसा है जो कि आपको डराता है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको उम्मीद नहीं थी, उससे कहीं ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस आपको नहीं थी, ठीक है, उससे कहीं ज़्यादा आपको देखा है आपने इस रिश्ते में, ठीक है। सामने वाले की तरफ से एफर्ट्स देखे हैं, सामने तरफ की, सामने वाले की तरफ से आपने कुछ कुछ देखा है जिससे आपको लगा है कि ये रिश्ता ब्लेस्ड है, कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा कुछ मिला है आपको इस रिश्ते में, ठीक है। और कहीं ना कहीं अब आप चाहते हो कि रिश्ते में इक्वल गिव एंड टेक हो, ठीक है। हालांकि आप बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, बहुत ज़्यादा रिस्की मामला आपको लगता है, लेकिन फिर भी आप रिस्क लेके एक शुरुआत करने की सोच रहे हो, ऐसा मुझे यहाँ पे बहुत सारे लोगों के लिए लग रहा है, ठीक है। इसके अलावा आप क्या सोच रहे हो, आप एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन से बदल रहे हो। इन दिनों आप में एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आया है क्योंकि आपका किसी से ब्रेकअप हो चुका है, ठीक है। कोई आपको छोड़ के चला गया है, किसी ने आपको ब्रेकअप दे दिया या फिर आपने किसी को छोड़ दिया, ठीक है। इस ब्रेकअप के बाद आप में एक ऐसा चेंज आ रहा है जिसमें आप एक नई ज़िंदगी शुरू करना चाहते हो। स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपकी रीडिंग में मुझे यही लग रहा है कि आपकी जो फीलिंग्स हैं वो ये कहती है कि अब मुझे अपनी खुशियों को देखना है। आपने जो आपको सर्व नहीं करा वहाँ से एनर्जीज वापस ले ली, ब्रेकअप कर लिया, ठीक है। अब आपको एक न्यू लाइफ चाहिए, न्यू पार्टनर चाहिए, ठीक है। और आपको न्यू पार्टनर है, चॉइसेस आपके पास दिखाई दे रही हैं। आप चाहते हो कि इस न्यू लाइफ को बहुत अच्छे ढंग से जिएं क्योंकि एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपने रिश्तों को भुगत चुके हैं, तो अब आप चाहते हो कि लाइफ को अच्छे ढंग से जीना चाहिए, प्यार मोहब्बत से जीना चाहिए, ठीक है। इसीलिए आप एक रिस्की काम भी करना चाहते हो इस इंसान के लिए क्योंकि एक्सपेक्टेशंस नहीं थी जितनी आपने रखा, जितना आपने सोचा, उससे कहीं ज़्यादा इस रिश्ते में आपको मिला है, पाया है आपने, ठीक है। तो ये चीज़ें मुझे अपने आपके व्यूअर्स की तरफ से लग रही है, ठीक है। अब आप जिनके बारे में बात करें उनकी बात कर लेते हैं गाइज, ओके। <clears throat> आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ है? देखिए दो तीन बातें मुझे यहाँ लग रही है। आपके पार्टनर एक स्पिरिचुअलिटी की ओर जा रहे हैं, आपके रिश्ते में कनेक्शन इनको स्पिरिचुअल लग रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ऐसा सोचते हैं कि आप जो जब से मिले हो इनको जैसे कहते हैं ना आपसे कुछ कनेक्टिविटी फील होती है जो किसी और से कभी फील नहीं हुई, ठीक है। ये आपसे अट्रैक्शन इनको फील होता था पहले, लेकिन अब ये ये भी सोचते हैं कि कहीं ना कहीं आपसे कोई कनेक्शन तो है, past life connection, soulmate twin flame अगर जानते हैं तो इस तरह का कोई कनेक्शन, ये एक्चुअली चेंज होते जा रहे हैं। ऐसी चीज़ों को, ऐसी किताबों को पढ़ते जा रहे हैं, ऐसी चीज़ों को देखते हैं जहाँ पे स्पिरिचुअलिटी होती है, ठीक है। ये कनेक्शन क्या होते हैं, कार्मिक क्या होता है, ये क्या होता है, इस तरह से इस तरह की चीज़ों में ज़्यादा जा रहे हैं और इसमें इनके इनमें एक बदलाव आ रहा है, एक नई शुरुआत के लिए ये भी रेडी हैं। इनके पास ऑप्शन है, पर इनसे जैसे कहते हैं ना आपसे कुछ कनेक्शन ऐसा है जिससे आपकी ओर खींचे चले जाते हैं, एक अट्रैक्शन सा फील होता है, आपके साथ कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं। ऐसा लगता है कि इंसान जो है अपनी चॉइसेस को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है। ऑप्शंस इनके पास ऑलरेडी हैं जैसे कि आपके पास भी हैं, लेकिन ऑप्शंस के अलावा भी बहुत सारे वर्कोहलिक इंसान मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, ठीक है। यानी कि इनका काम इतना ज़्यादा है कि शायद ये आपके बारे में सोच नहीं पाते ढंग से, ठीक है। लेकिन फिर भी आपके लिए जैसे कहते हैं ना एक नई ऊर्जा, नई जैसे कहते हैं ना एक अच्छी अच्छी सी फीलिंग इनको आती है जो इनको जैसे कहते हैं ना आपसे कनेक्शन फील कराती है।
और क्या सोच रहे हैं रिश्ते को लेकर, इनको बहुत पीस मिलता है आपसे, ठीक है। अगर कहूँ तो इनका बहुत क्लियर विज़न है आपके लिए, आपके लिए ये जो है कॉन्फिडेंट है, ठीक है। ये जब भी आपके बारे में सोचते हैं तो इनको ये लगता है कि आप इनकी ग्रोथ के लिए, आप इनके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हो, ठीक है। अगर आप इनकी जैसे कहते हैं ना जीवन में एक ऐसा हिस्सा हो या फिर डेस्टिनी का एक ऐसा हिस्सा हो जो इनके जीवन में आगे तक चलेगा, यानी कि लॉन्ग टर्म तक आप इनके जीवन में रहने वाले व्यक्ति हो, ठीक है। और आप इनसे अचानक टकराए हो, ये शायद हो सकता है कि आपसे आपसे ऐसा रिश्ता सोच ही नहीं सकते थे, बट ऐसा रिश्ता बना है क्योंकि ऊपर वाले ने आपको भेजा है, इस तरह की बातें सोच रहे हैं। और इनको ये भी लगता है एक तरीके से जैसे आपकी इनकी परिस्थितियाँ हैं तो उस परिस्थिति में आप जो है इनकी परिस्थितियों में बिल्कुल फिट बैठते हो, ठीक है। यानी कि कोई भी ऐसा इंसान नहीं है ज़िंदगी में जो कि इनकी परिस्थितियों में फिट बैठता है, लेकिन आप कहीं ना कहीं इनकी परिस्थितियों में फिट बैठने लायक हो, ठीक है। परफेक्ट पार्टनर इनको दिखाई दे रहे हो, ठीक है। फिर भी जैसे कहते हैं ना ये चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपके साथ जो डिस्टेंस है, मुझे ऐसा लगता है लॉन्ग डिस्टेंस तो है आप में, ठीक है, दूर दूर रहते हो आप, ठीक है, लेकिन फिर भी ये लॉन्ग डिस्टेंस में आपको मैनिफेस्ट तो कर ही रहे हैं, बल्कि ये डिस्टेंस को कम भी कर देना चाहते हैं, ठीक है। और क्या है, ये डेफिनेटली आप आपकी केयर करना चाहते हैं, आपको बहुत कुछ देना भी चाहते हैं, ठीक है। इन दिनों क्या हो रहा है, इन दिनों आपके पार्टनर आपसे बात करना चाहते हैं, हो सकता है कि बात अच्छे से नहीं हो रही, ठीक है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन मुझे नहीं दिखाई दे रही, बट हो सकता है हो भी हो, ठीक है आपके लिए, लेकिन यहाँ पे आपसे कम्युनिकेशन ये इंसान ज़रूर करना चाहते हैं, ठीक है। तो इनके कार्ड्स में दिखाई दे रहा है कि आपको रियली लव करते हैं और यस ये आपके साथ आगे तक बढ़ना चाहते हैं। इनकी उम्मीदें बहुत हैं आपसे, ठीक है, क्योंकि एक स्पिरिचुअल स्पिरिचुअल कनेक्शन आपसे सोच रहे हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं पास्ट लाइफ कनेक्शन, क्योंकि ये जो है कहीं ना कहीं आपको अपनी परिस्थितियों में बिल्कुल फिट मानते हैं और एक राइट टाइम पे राइट पर्सन मानते हैं, ठीक है। तो ये जो है कहीं ना कहीं आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं और ये रिश्ते में कहीं ना कहीं आगे बढ़ना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। स्टिल ये डेफिनेटली जैसे कहते हैं ना आपसे इनको पीस शांति मिलती है और कहीं से ऐसा कुछ भी नहीं मिलता, ठीक है। इस तरह से मुझे रीडिंग समझ में आ रही है। चलिए और देखते हैं इनकी करंट फीलिंग्स आपके लिए और क्या है। चलिए थोड़ी सी और कार्ड लेते हैं। इनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए। <clears throat> एंजल डिवाइन हमें गाइड कीजिएगा, करंट फीलिंग्स क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए, इनके पार्टनर की, और फिर हम एक्शन भी देखेंगे दूसरी डेक से। ओके, करंट फीलिंग्स क्या है, करंटली क्या सोच रहे हैं मेरे व्यूअर्स के बारे में। ओके, सबसे पहले फोर ऑफ यहाँ रख लेते guys. Okay, four of pentacles है मेरे पास, मजिशियन है और the hermit. Okay, current feelings में अपने आप को रोक रहे हैं, कहीं ना कहीं अपनी फीलिंग्स को दबा रहे हैं, क्योंकि ये जो है चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपके ऊपर ट्रिक्स अपना रहे हैं, ठीक है। वन मोर कार्ड गाइस, फिर देखते हैं। ओके, एट ऑफ कप्स, ये कुछ ना कुछ किसी बात को लेकर डिसअपॉइंटमेंट है, निराश है, ठीक है, क्योंकि आपसे पॉज चल रहा है, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि अभी अच्छे से बात नहीं हो रही और बाकी सब कुछ अच्छा है, लेकिन आप में इनमें अच्छे से बात नहीं हो रही, हो सकता है कि आप बात नहीं कर पा रहे हो किसी सिचुएशन के कारण। तो ये जैसे कहते हैं ना एक अवसर देख रहे हैं, अब ये फीलिंग्स को बताना नहीं चाहते, अवसर की तलाश कर रहे हैं, एक शुरुआत की तलाश कर रहे हैं, क्योंकि इनको एक वाइज डिसीजन लेना है। ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट फेस कर रहे हैं अपने जीवन में। हो सकता है कि अदर अदर जो एरियाज़ हैं उनमें डेफिनेटली इनको कुछ, जैसे कहते हैं मैंने कहा जैसे कि वर्कोहलिक हैं, बहुत सारे एट ए टाइम काम करना चाहते हैं, और यहाँ मैजिशियन की एनर्जी भी आ गई, ठीक है।
तो ये करंटली क्या सोच रहे हैं, बहुत सारे कामों को एक साथ करने की सोच रहे हैं, जिससे इनको बहुत मेजर डिसीज़न लेना पड़ रहा है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना आशा की कोई किरण दिखी उसके लिए, ठीक है। ये सच भी बताना चाहते हैं, हिम्मत और ताकत जुटाना चाहते हैं आपको, ठीक है। और ये अपने आप को रोक भी रहे हैं। एक तरह से मैं कहूँ तो फ़िलहाल इनकी करंट सिचुएशन ये है कि ये अदर ऑप्शंस को, अदर ऑप्शन नहीं कहूँगी, बल्कि अपने काम के सिलसिले में या फिर किसी और के काम के बारे में अपने आप को, जैसे वर्कोहलिक है तो बहुत सारे कामों में उलझा रखा है इस इंसान ने और वहाँ पे ये बिज़ी हैं और ये आपको अभी जैसे कहते हैं ना अप्रोच नहीं करना चाहते। यहाँ पे देखिए बॉटम वाला जो कार्ड है हमारे पास स्ट्रेंथ का है, ये अभी हिम्मत और ताकत नहीं जुटा पा रहे। इन्होंने पॉज लिया हुआ है, आपसे बात नहीं हो रही, लेकिन ये जैसे कहते हैं ना इस पॉज के बाद डेफिनेटली आपसे बात करेंगे, ठीक है। फ़िलहाल के लिए मुझे ऐसा लगता है एक या दो दिन में आपसे बात नहीं होगी इनकी, क्योंकि अपने आप को रोक रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को दबा रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कि इनका next action क्या हो सकता है। एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें। <clears throat> मेरे व्यूअर्स का, चलिए दूसरी डेक यूज़ करते हैं गाइस, ओके। दूसरी डेक से देखते हैं इनका next action क्या हो सकता है आपके लिए। तो ये जो है आप दोनों की फीलिंग्स हैं और इनमें इनकी करंट सिचुएशन ये है कि आपसे बात नहीं कर सकते किसी सिलसिले को लेकर, ठीक है। आपसे बात नहीं करना इनको दिखाई दे रहा है क्योंकि ये अपनी फीलिंग्स को रोक रहे हैं, एक अवसर देख रहे हैं जब आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे, पर फिलहाल एक दो चार दिन के लिए नहीं, ठीक है। मैक्सिमम एट डेज़ तक आपकी, एट डेज़ नहीं कहूँगी गाइस, ओके, वन डे या फिर <clears throat> थोड़े दिन आपकी बात नहीं होगी। चलिए देखते हैं और क्या इनका next action क्या होगा, नेक्स्ट क्या करने वाले हैं इस स्थिति में। ओके, next action देखिए हमारे पास है five of cups, six of cups, ace of cups, ace of wands. Guys क्या ही हो रहा है, व्हील ऑफ फॉर्चून आ गया। यस, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें सुधरेगी। जैसे कि मैंने कहा ये अभी कोई एक्शन लेना नहीं चाहते, अपने आप को रोक रहे हैं, हिम्मत और ताकत की कमी है, कुछ ना कुछ और सिलसिले में उलझे हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको बहुत ज़्यादा मिस करेंगे, ठीक है। इन दिनों क्या होगा, ये डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा मिस करते हुए नज़र आ रहे हैं। और अगर मैं बात कहूँ कि स्टार साइन की, तो स्टार साइन की बात कर लेते हैं गाइज। लियो हो सकता है, कोई वर्गो हो सकता है, एक्वेरियस मैंने पहले ऑलरेडी बताया आपको, ठीक है। जेमिनाई भी कोई हो सकता है, लिब्रा कोई हो सकता है, इसके अलावा सजिटेरियस भी कोई लग रहा है, ठीक है। तो ये जो स्टार साइन है वो general reading में सारे ही आ जाते हैं, पर जो जो मुझे दिखाई दे रहे हैं मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये next action क्या करेंगे, यस ये इनको बहुत ज़्यादा आपकी याद आएगी, ये कहीं ना कहीं रिकन्सिलेशन के लिए दोबारा अप्रोच करेंगे आपको, ठीक है। और एक पैशनेट स्टार्ट होता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे देखिए आप दो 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 एसेज है, ठीक है। इसका मतलब यही है कि ये इंसान जो है कहीं ना कहीं आपसे पैशनेट भी है और आपसे एक न्यू स्टार्ट के लिए रेडी है। और जो जैसे कहते हैं ना व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया है तो अनएक्सपेक्टेड चीज़ें आपके फेवर में बदलेगी, डेस्टिनी आपके लिए वर्क करेगी और एक नई शुरुआत दिखाई दे रही है, ठीक है। तो इनका next action आपका नहीं होगा बल्कि डेस्टिनी का होगा, ठीक है। डेस्टिनी की तरफ से एक नया एक्शन होगा जिसमें आपकी एक नई शुरुआत होगी। जो भी परिस्थितियाँ चल रही है उसमें एक बदलाव आएगा और अनएक्सपेक्टेड ये बदलाव आपके फेवर में होगा, ठीक है। ये इंसान आपसे एक नई शुरुआत वापस से करेंगे, ठीक है। अगर आप में गैप है या कम्युनिकेशन गैप है तो ये डेफिनेटली ख़त्म होने वाला है। ये डेफिनेटली आपसे बात भी करते हुए नजर आ रहे हैं। एक रिकन्सिलेशन की एनर्जी आ रही है क्योंकि ये आपको बहुत मिस करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट इनका एक्शन बहुत अच्छा हो सकता है। चलिए देखते हैं कुछ मैसेजेस। ऑल राइट गाइज, ये आपको क्या कहना चाहते हैं? <clears throat> ओके, तो इस तरह से मेरे पास मैसेज है, एक निकाल लेंगे हम कभी भी। ओके, ये वाला लेते हैं। तो सबसे पहले इनका कहा, ये कहना चाहते हैं I have a hard time expressing how I feel, ठीक है। यानी कि इनको जो एक्सप्रेस करना किसी भी बात को बहुत ज़्यादा हार्ड लगता है, ठीक है। आपको कुछ भी एक्सप्रेस करना इनको बहुत ज़्यादा हार्ड लगता है। ओके, येलो लेते हैं। दूसरा कार्ड हमारे पास है I just wanted to I just wanted you to know I am thinking of you right now, यानी कि ये बताना चाहते हैं कि ये भी आपको सोच रहे हैं अभी राइट नाउ। जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं, Timeless है, कभी भी आप रीडिंग देख रहे हैं तो ये उसी वक्त आपको याद करें। Next, I am severing ties with the karmic partner, यानी कि कोई ना कोई इनके साथ ज़रूर है जो कि कार्मिक है इनका, ठीक है। ये कहना चाहते हैं उनसे बंधा हुआ फील कर रहे हैं। ओके, पिंक कलर का लेते हैं guys. Okay, I just want you all the time, यानी कि ये इनको आपकी पूरी जगह मतलब पूरी टाइम ज़रूरत है आपकी, ठीक है। इनको हमेशा के लिए ज़रूरत है आपकी। ये वाला ले लेते हैं। I am very jealous person, यानी कि ये किसी किसी बातों से या फिर आपको देखकर, आपकी परिस्थितियों को देखकर कहीं ना कहीं कुछ बातों को लेकर जलते हैं, ठीक है। जलस पर्सन है ये, यस, अपनी सच्चाई बता रहा है कोई। <laughs> Okay guys, please don't beg for relationship, यानी कि ये कभी कभी ये भी सोचते हैं कि रिलेशनशिप में कभी भी बैगिंग नहीं होनी चाहिए या फिर जैसे कहते हैं ना मांग नहीं होनी चाहिए, रिश्ते अपने आप बनते हैं। चलिए देखते हैं next. I think about you all the time, यानी कि ये जो है आपके बारे में सोचते रहते हैं हमेशा। Okay, one more card, last, let me hold you and love you. Okay, तो ये आपको पकड़कर प्यार कर देना चाहते हैं। ये इनकी करंट एनर्जीज थी गाइस। आप दोनों की फीलिंग्स मैंने बताई है, जो भी इनका करंट मैसेज है मैंने आपको बताया। कुछ भी पसंद आए ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में भर भर के कमेंट कीजिएगा। कुछ भी आप अपने पार्टनर के बारे में बताते हैं, स्टार साइन ज़रूर बताइएगा गाइज, और ताकि मैं जब भी मेडिटेट करूँगी तो आपके लिए प्रे करूँगी, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ। कुछ भी आपको रेजोनेट किया ज़रूर बताइएगा। Thank you so much guys, bye bye.